हे गाइस, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में सीखने वाले Instagram के बारे में। अगर गाइस आप अपने Instagram पर पूरे दिन एक्टिव रहते हैं, जिससे आपका जो internet है वो तेज़ी के साथ खर्च हो जाता है और आप पूरे दिन अपने फ़ोन को यूज़ नहीं कर पाते, यानी आप अपने पूरे दिन Instagram को चला नहीं पाते हैं। लेकिन आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि अगर आप अपने internet को बचाना चाहते हैं और आप अपने Instagram को पूरे दिन चलाना चाहते हैं तो किस तरीके से चला सकते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिएगा इस वीडियो शुरू करते हैं। आपको क्या करना, आपको सबसे पहले अपने Instagram ऐप को ओपन करना है। जैसे ही आप अपने Instagram ऐप को ओपन करेंगे उसके बाद आपको क्या करना, आपको अपनी प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करना है। जैसे आप प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको ऊपर साइड से थ्री लाइन होगी, थ्री लाइन पर क्लिक करना है। जैसे आप थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको सेटिंग इन प्राइवेसी का ऑप्शन आएगा, आप सेटिंग इन प्राइवेसी पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको नीचे आना है। आप नीचे आएंगे, एक ऑप्शन होगा data use and media quality. तो गाइस आपको क्या करना है, आपको डाटा यूज मीडिया क्वालिटी पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो गाइस यहाँ फर्स्ट ऑप्शन होगा डाटा सेवर। अगर गाइस आपके Instagram में डाटा सेवर का जो फीचर्स बंद है तो गाइस आप अपने Instagram को यूज करेंगे तो गाइस आपका जो नेट है वो तेज़ी के साथ खर्च होगा, यानी आपकी जो एम बी है वो बहुत जल्दी खर्च हो जाएंगी, जिससे आप पूरे दिन अपने Instagram को यूज नहीं कर पाते हैं। तो गाइस आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ से डाटा सेवर ऑन कर देना है। जैसे आप डाटा सेवर ऑन कर देंगे तो गाइस आपका जो internet है वो कम खर्च होगा, यानी आप कोई भी वीडियो देखेंगे वो लो क्वालिटी में आपको दिखाई देगी और आप कोई भी फ़ोटो अपलोड करेंगे या कोई भी चीज़ अपलोड करेंगे वो लो मीडियम क्वालिटी में अपलोड होगी। उसके बाद गाइस आप देख सकते हैं एक नीचे ऑप्शन होगा अपलोड एट हाईएस्ट क्वालिटी। अगर गाइस आपका ये फीचर्स यहाँ से ऑन है तो गाइस आप कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे वो एकदम हाईएस्ट क्वालिटी में होगी, जिससे आपका जो नेट है, जो आपकी एम बी है वो खर्च यानी तेज़ी के साथ खर्च हो जाती हैं। तो गाइस आपको क्या करना है, आपको ये फीचर्स यहाँ से बंद कर देना है। जैसे आप यहाँ से ये दोनों फीचर्स बंद कर देंगे और आप डाटा सेवर वाला फीचर्स ऑन कर देंगे तो गाइस आपको जो Instagram का जो डाटा है वो कम खर्च होगा, यानी आप पूरे दिन अपने Instagram को यूज करेंगे तब भी आपका जो वन जी बी है वो डाटा खर्च नहीं होगा, यानी कि आप पूरे दिन अपने Instagram को यूज करेंगे तो गाइस आप वन जी बी डाटा खर्च नहीं कर पाएंगे। तो गाइस इस तरीके से आप अपने Instagram को यूज करते समय अगर आपके ये फीचर्स बंद है तो गाइस आप यहाँ से अपने डाटा सेवर को ऑन कर लेंगे और आप पूरे दिन internet यूज कर सकते हैं अपने Instagram पर। तो गाइस अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।